मैं एक सवाल आज पूछ रहा हूं, आप बताइए, रॉबर्ट वाड्रा जी के ऊपर कोई आज से नहीं 2014 से अनेकों विषयों के केस चल रहे हैं।
हम्म। हाँ।
एक खुलासा मनोज अरोड़ा जो उनका खास मित्र है उसको पकड़ने के पश्चात एक खुलासा हुआ है कि रॉबर्ट वाड्रा जी की आठ प्रॉपर्टी, कोई ऐसी ऐसी प्रॉपर्टी नहीं, उन्नीस उन्नीस करोड़ की है एक एक प्रॉपर्टी, उससे भी ज्यादा चार मिलियन पाउंड्स की, एक पांच मिलियन पाउंड की, ऐसी आठ प्रॉपर्टी लंदन के अंदर मौजूद है।
हाँ। हम्म।
ये कहानी क्या है? रोडपति से करोड़पति तक की ये कहानी, क्योंकि देखिए मैं मजाक में नहीं कह रहा हूं, जब रॉबर्ट वाड्रा जी ने आरंभ,
नहीं, रागिनी जी तो मुस्कुरा रही हैं आपकी बात पर।
मैं तो हमेशा मुस्कुराए, आज ही नहीं, मैं रागिनी जी मेरी बहन है, मैं कहता हूं वो जीवन भर मुस्कुराए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है।
हाँ सर, साढ़े चार साल आपने कुछ नहीं किया ना, ये चुनाव के जस्ट पहले ये जो आप ईडी सब सक्रिय हो रहे हैं, ये समझ में नहीं आ रहा।
किसने कहा नहीं? किसने कहा कि कुछ नहीं किया? देखिए पहली बात तो मैं आपको कह दूं कि जहां तक आज का डेट फरवरी 6, क्यों आज ईडी के सामने रॉबर्ट वाड्रा आए हैं, ये डेट किसने तय किया? बीजेपी ने नहीं तय किया, ईडी ने नहीं तय किया, ये डेट न्यायालय ने तय किया। न्यायालय में जाके रॉबर्ट वाड्रा जी की जो एडवोकेट गैलरी थी उन्होंने कहा देखिए हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, हमारे ऊपर वेंडेटा पॉलिटिक्स हो रही है।
हम्म।
कोर्ट ने कहा सब कुछ
अंजना जी मैं कुछ
बस आ रही हूं,
तथ्य देखा कोर्ट
कहना चाहती
हाँ।
ने, कोर्ट ने सारे तथ्य देखने के बाद रॉबर्ट वाड्रा उसमें विदेश में थे, उन्होंने कहा नथिंग डूइंग, आपको आना पड़ेगा और आके छह तारीख को प्रस्तुत होना पड़ेगा ईडी के सामने और बीस तारीख तक आपकी गिरफ्तारी नहीं होगी।
हाँ।
आप देखिए कल रात को रॉबर्ट वाड्रा किसी भी फॉरेन डेस्टिनेशन में थे, वो वापस आए और वो कानून के सामने। मैं पूछता हूं क्या रॉबर्ट वाड्रा जो कि प्रथम परिवार के हैं वो कानून से बड़े हैं क्या? आप और आप और मुझे तो कोई कानून नहीं छोड़ता, उन्हें क्यों छोड़ दे कानून?
ओहो,
कि क्यों छोड़ देगा कानून, क्यों छोड़ देगा उन्हें कानून? और ये बैगेज कितना भारी पड़ सकता है प्रियंका जी को? आज ही वो कांग्रेस दफ्तर भी पहुंची। रागिनी जी
देखिए, एक पोस्टर से इतना डर लग रहा है भारतीय जनता पार्टी को, जब पूरी पिक्चर चलेगी अंजना जी तो टांगे कांपेगी भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी की। अब मुझे बताइए कि आज सवाल ये पूछा जा रहा है कि कैसा पोस्टर लग गया, कौन सा लग गया। अरे कांग्रेस के कार्यकर्ता अगर पोस्टर लगाते तो किसी नेता की फोटो देते, ऊपर नीचे अपना नाम देते, लेकिन भारतीय जनता
स्लो ऑडियो।
मैं सुन नहीं पा रहा हूं।
पार्टी की एजेंसी या तो फर्जी, एक मिनट बोलने दीजिए, या तो फर्जी केस करने में लगी हुई है या इस तरीके की मुझे लगता है साजिश करने में लगी हुई है।
हाँ अब सुना।
हाँ।
बहरहाल मुख्य मुद्दे पर आती हूँ। मुझे संबित पात्रा जी ये बताएं, इनके पास सारे तथ्य हैं, इनके पास बहुत बड़े-बड़े सबूत हैं, सारे एविडेंस हैं, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस काहे कर रहे हो भैया? जवाब दे दो मुझे आज। काहे बैठे हो टीवी के सामने बहस करने के लिए? जाओ ना, सारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी आपके पास है, ईडी, सीबीआई, IT, करिए क्रिमिनल केस फाइल और एक चार्जशीट भी दिखाइए ना। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, सात साल से रॉबर्ट वाड्रा जी के पीछे पड़े हैं आप। 2014 के चुनाव में चिल्ला चिल्लाकर पानी पी पी कर कोसा आपने रॉबर्ट वाड्रा जी को, कहा कि आने दीजिए सरकार, जेल की सलाखों के पीछे होंगे। क्या हुआ?
हम्म।
एक चार्जशीट दिखाइए मुझे।
और नहीं दिखा सकते हैं तो बताइए कि क्यों इस तरीके के अनर्गल बेतुके बयान बयान देते हैं आप और झूठे फर्जी आरोप लगाते रहते हैं।
अब मैं आ जाऊं।
संजय भंडारी से संबंधों से इनकार किया है।
देखिए अंजना जी, समस्या ये है, समस्या ये है,
एक सेकंड आपको टोक रही हूं, एक सेकंड आपको टोक रही हूं क्योंकि बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। बता दें क्या कुछ रॉबर्ट वाड्रा ने अंदर कहा है। मेरे संजीव भंडारी, उन्होंने एक एक करके दोनों ही कर्मचारियों पर अपनी टिप्पणी दी है। ईडी से जो जानकारी अब मिल रही है वो यही है कि लंदन में प्रॉपर्टी होने से इनकार किया है। अगर ये ब्रेकिंग हम फुल स्क्रीन भी दिखा दें जरा अपने दर्शकों को। पूछताछ में वाड्रा मनोज अरोड़ा को जानने की बात तो कह रहे हैं और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि मनोज अरोड़ा मेरा कर्मचारी था, ये रॉबर्ट वाड्रा मान रहे हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है क्योंकि पूछताछ पर एक्सक्लूसिव जानकारी इस वक्त आप आज तक पर देख रहे हैं। लंदन में संपत्ति से इनकार किया है रॉबर्ट वाड्रा ने। संजय भंडारी से कारोबारी रिश्ते नहीं हैं, ये भी साफ शब्दों में कहा है। मतलब ये पूछताछ किस तरह आ, मनोज अरोड़ा जिसका आप जिक्र कर रहे थे उस पर जरूर कहना है कि मनोज अरोड़ा को जानता हूं, मेरी तरफ से अरोड़ा ने मेल नहीं किया है। अभी शुरुआती जानकारी आ रही है डॉक्टर संबित पात्रा, लेकिन वो तो साफ ये कह रहे हैं कि मेरा लेना देना नहीं है।
नहीं, आपने ऐसा कभी कोई आरोपी देखा है जो कि वॉक इन करता है ईडी के ऑफिसर ऑफिसर्स के पास और कहता है कि हाँ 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 मैंने ही सब किया है? इसी प्रकार का सारा तंत्र वो बुनेंगे, मगर याद रखिए हिंदुस्तान का कानून है, इस
हाँ
मेरी बात पूरी नहीं हुई थी,
तंत्र से ना तो लालू इस तंत्र से ना तो लालू प्रसाद यादव बच सके, इस तंत्र से ना तो कोई और बच पाया है और ना ही रॉबर्ट वाड्रा बच पाएंगे।
आ रही हूं, आ रही हूं, हाँ
एक सिंपल क्वेश्चन मैं पूछता हूं, मनोज अरोड़ा इनका कर्मचारी है, मनोज अरोड़ा ने जो ईमेल लिखा ये पब्लिक डोमेन में है, ये ईमेल है सुमित चड्डा का, जिसको वो बता रहे हैं कि मैं जानता नहीं हूं। सुमित चड्डा कौन है? रिश्तेदार है उस आर्म्स डीलर का, संजय भंडारी का।
हम्म
और जिस घर के बारे में हम बात कर रहे हैं, 12 ब्रैंटन स्क्वायर लंदन, उस घर के रिफर्बिशमेंट के लिए, उसके रिफर्निशिंग के लिए जो पैंतीस हजार पाउंड्स, क्योंकि इंग्लैंड है तो पाउंड्स खर्च किए गए, उसका ये ईमेल है।
ठीक है, ठीक है, रागिनी जी जवाब देंगे।
और तो और मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा, ये घर का लेआउट भी देखिए, वह भी पब्लिक डोमेन में है। कहां बेस में, ये बेसमेंट का, बेसमेंट फ्लोर का प्लान है, पूरा बेसमेंट फ्लोर किस प्रकार का रॉबर्ट वाड्रा ने
मैं जवाब देना चाहती
अच्छा,
रिफर्निशिंग किया है वो आप देख सकते हैं, और ग्राउंड फ्लोर भी देखिए। नहीं ना, देखिए अंजना जी, हम लोग अपने जीवन काल में राजा राजाओं के घर को देख नहीं सकते हैं, कम से कम कागज में तो देख लीजिए।
अरे अब बस कीजिए ना, इतना झूठ मत बोलिए, इतने लंबे लंबे डींगे हाँक रहे हैं आप, छोड़ते जा रहे हैं, छोड़ते जा रहे हैं, लपेटने के लिए आदमी थक जाएगा।
आप पूरा ड्राइंग रूम वॉशरूम कहाँ है सब पूरा लेआउट लेकर आ गए हैं, पूरा लेआउट लेकर आ गए। आप अब चूंकि ये जांच की बात आ रही है, मैं वापस पोस्टर पर आऊंगी कि आखिर पोस्टर किसने हटाया, लेकिन पहले इस पर जानकारी दे दीजिए क्योंकि वो कह रहे हैं कि हाँ हाँ पोस्टर पर लौटेंगे।
अच्छा, पोस्टर को तो हम भूल ही गए,
मनोज चोपड़ा, मनोज चोपड़ा को जानता हूं कह रहे हैं, अरोड़ा माफ कीजिएगा।
मनोज अरोड़ा।
अंजना जी, ओनरशिप का डॉक्यूमेंट दिखाइए ना, घर किस जिसका होता है उसके नाम पर ओनरशिप का डॉक्यूमेंट होता है।
हम्म
ये आज सवाल पूछा है इन्होंने, दो तीन साल से पूछ रहे हैं इंग्लैंड की प्रॉपर्टी के बारे में, बार बार
हाँ आज लग रहा है संबित जी के पेपर कम पड़ जाएंगे।
ना ना ना, डॉक्यूमेंट भी दिखाएंगे।
ये कह रहे हैं।
ओनरशिप कहाँ है?
एक मिनट, आप यूके की प्रॉपर्टी की साइट पर जाकर भी देख लीजिए, अगर रॉबर्ट वाड्रा जी का नाम उस जिस प्रॉपर्टी को ये इंगित कर रहे हैं उसकी ओनरशिप में रॉबर्ट वाड्रा जी का नाम हो।
चलिए अब सब खोला जाएगा।
मनोज अरोड़ा ने इसको कहा, उसने संजय भंडारी को कहा, संजय भंडारी ने इसको कहा। अरे हम तो कह रहे थे कि जय शाह ने पचास हजार रुपए को अस्सी करोड़ रुपया बना दिया, क्या सीबीआई या ईडी ने जाकर छापा मारा? क्या सवाल पूछा? क्या रेड हुई? क्या जेपीसी बनी राफेल को लेकर? नहीं, ये तो कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन हाँ, गांधी परिवार पर बिलो द बेल्ट वॉर करने, वार करने के लिए और किसी भी तरीके से निम्न स्तर का लांछन लगाने के लिए, अपनी प्रतिशोध की ज्वाला को शांत करने के लिए संबित पात्रा जी आएंगे
ठीक है,
चलिए।
और प्रेस वार्ता करते रहेंगे। अंजना जी, दो उदाहरण मैं और
चलिए ठीक है,
आपके अध्यक्ष जी की बात हो तो छुपा ली जाती है
देना चाहती हूं। एक मिनट, एक मिनट, एक
अच्छा,
और इनके घर की बात हो तो आप बिना सबूत के, ठीक है ठीक है, आप, आप ही
मिनट अंजना जी,
आपने कहा
मैं कंप्लीट नहीं कर पाई।
आप ही का सवाल पूछ रही हूं, आप ही का सवाल।
आपने कहा अध्यक्ष जी वाली बात, मैं आपको जवाब देता हूं।
हाँ,
जयशाह वाले केस में कोर्ट में इलाहाबाद हाई कोर्ट में केस चला, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा ये सब फर्जी है, डिफेमेशन केस कर देंगे।
हम्म,
कोर्ट ने कहा ना, ये तो हम नहीं कह रहे हैं। हाँ देखिए, ओनर बेनामी प्रॉपर्टी कुछ होती है ना, ये सुमित चड्डा का नाम क्यों आया है, ये क्यों संजय
ओनरशिप है क्या सर? ओनरशिप
अरे ओनरशिप दिखाइए, बेनामी प्रॉपर्टी है, कोई सुमित चड्डा है, कोई मिस्टर भंडारी है, कोई मनोज अरोड़ा है, ये
भंडारी का नाम आया है? मैडम मैं आपके बीच में बिल्कुल नहीं बोला, मैडम मैं बिल्कुल आपके बीच में नहीं बोला, मुझे बोलने दीजिए। वैसे तू तू डिबेट को डिस्ट्रॉय करने से कोई लाभ नहीं है।
ठीक है,
क्या
मैं आपने सबूत
एक एक करके, एक एक
कर रहे हैं आप?
आपने सबूत मांगा
करके,
अगर मेरा मकान है तो मेरे नाम पर होगा ना, और मेरे नाम पर नहीं है तो मेरा मकान कैसे है?
है, मैं सबूत देता हूं। देखिए मैं आपको बताना चाहूं अंजना जी, इस प्रकार से नहीं, इस प्रकार से कहीं ना कहीं जब
एक सेकंड
देश की जनता सवाल पूछ रही है, जवाब दीजिए।
तथ्य नहीं होते हैं तो चिल्ला चोट मचाया जाता है।
रागिनी जी, मैं फौरन आऊंगी आपके पास, फौरन।
देखिए अंजना जी, आप अंजना जी सुनिए मेरी बात।
आप कह रहे हैं बेनामी प्रॉपर्टी है, तो क्योंकि वो कह रहे हैं ना मालिकाना पेपर दिखा दीजिए, ओनरशिप।
अंजना जी यही बात, एग्जैक्टली यही बात कोर्ट के सामने जाके रॉबर्ट वाड्रा के वकीलों ने कहा कि हमारी तो ओनरशिप नहीं है, हमसे पूछताछ ही नहीं होनी चाहिए, का डॉक्यूमेंट दिखाइए।
हाँ हाँ,
कोर्ट ने कहा बेनामी प्रॉपर्टी होती है, आप जाके सब कुछ ईडी को बताइए कि आप सुमित चड्डा को नहीं जानते हैं, बताइए ये जो मनोज अरोड़ा, मैं ईमेल एड्रेस ही बताता हूं, एग्जिम रियल एस्टेट किसका है, ये जो ईमेल एड्रेस है एग्जिम रियल एस्टेट, और मनोज अरोड़ा के ईमेल से, जो कि खुद आज स्वीकार किया है रॉबर्ट वाड्रा कि मेरे नीचे काम करता था, ये सारा लेन देन मनोज अरोड़ा के ईमेल से क्यों हो रहा था, मनोज अरोड़ा के हस्ताक्षर उसमें क्यों थे, एक कर्मचारी के पास इतने करोड़ों खरबों रुपए कहां से आ गए कि वो वहां प्रॉपर्टी खरीद रहा है जाके लंदन में? क्या ये जायज सवाल है या नहीं है? और अगर देश की ईडी पूछ रही है तो इनको डर क्यों लग रहा है? अगर जीजाजी इतने पाक साफ है तो छूट जाएंगे, नहीं तो जेल जाएंगे।
ठीक है, आप जवाब सुन रागिनी।
अगर जीजा जी का दामन इतना दागदार होता तो जिस तरीके की षड्यंत्रकारी राजनीति आप करते हैं, अभी तक कोई बहुत बड़ी सजा मिल गई होती।
ओ हम्म
लेकिन समस्या ये है संबित पात्रा जी कि आपके पास तथ्य नहीं है, आपके पास तर्क नहीं है।
मिलेगी मिलेगी।